और दोस्तों कैसे हो आप लोग, मैं आप सभी को welcome करता हूं आपके favourite YouTube channel JR tutorials में। मेरा नाम है दोस्तों गौरव मुंद्रा, जो आपको पढ़ाता है एसपी, ओसीएम एंड इकोनॉमिक्स, है ना दोस्तों। कैसा चल रहा है आप सभी का पढ़ाई यार? अच्छा बच्चा कह रहा सर साइंस वाला हूँ, मत पूछो हाल। अरे कोई बात नहीं, क्यों टेंशन लेते हो। हमारा जो प्यारा सा चैनल है दोस्तों, ये कॉमर्स के साथ साथ साइंस के भी लेक्चर्स प्रोवाइड करता है। अगर आपके पास आपको पता नहीं था, अरे चलो कोई बात नहीं, अभी भी लेट नहीं हुआ है, जाके साइंस के लेक्चर्स देखो, है ना। चलो आप जा सकते हो, लेकिन दोस्त जाने से पहले लाइक कर देना है, ठीक है। सब्सक्राइब मुझे पता है आप कर दोगे, अगर आप साइंस वाला वीडियो देखोगे तब भी कर दोगे, तो भी हमारा देख के ही कर देना, है ना। और लाइक तो करना ही है दोस्त, और ऐसे नहीं जाना है, अपने कॉमर्स वाले बच्चों के साथ शेयर करना है, ठीक है। चलिए मेरे कॉमर्स वाले बच्चों आ जाओ सारे। क्या चल रहा है यार, लेसन नंबर एट चल रहा है सर, लेकिन कौन से सब्जेक्ट का ये तो मुझे आप बताओगे। आपका प्यारा सा ओसीएम का लास्ट चैप्टर का भी सेकेंड लास्ट लेक्चर है ना, लेक्चर नंबर टू, क्या कहते हो, लेक्चर नंबर थ्री जो होगा ना दोस्तों, उसको अपन तूफानी से एकदम करेंगे और थोड़ा सा लेंदी भी रखूंगा, उसमें से आपके साथ थोड़ी बातचीत भी करने का मन होगा मेरा, और साथ ही साथ हम एक्सप्लेनेशन को भी समझ लेंगे। पहले टेंशन ना लो, forty forty minutes, forty forty five minutes वाली वीडियो अपन बनाने की सोचते हैं ना लेक्चर नंबर थ्री को। लेकिन फिलहाल लेक्चर नंबर टू में आज क्या करने वाले ये समझते हैं। आज दोस्तों आपको याद है क्या यार, वो पुराने दिन जब आप पहली पहली बार हमसे ओसीएम सीखने आए थे, तब देखो यार दोस्तों मैं हमेशा से ऐसे बात किया करता था, काफ़ी बार आपने मेरे से सुना भी होगा कि एक बिजनेस जो होता है ना वो थ्री लेवल में डिवाइड होता है। एक होता है टॉप लेवल, एक होता है मिडल लेवल, एक होता है लोअर लेवल, है ना। ये तो इनफैक्ट मैंने स्टार्टिंग के लेक्चर्स में बताया भी है, मैंने थोड़ा सा आइडिया आपको वो लेवल पर भी दे दिया था जब आप पहली पहली बार ओसीएम कॉमर्स में आए हो। तो सोचो आज क्या उसको थोड़ा सा डिटेल में समझने को तैयार हो आप, है ना, हो कि नहीं? बच्चा कह रहा सर ये टॉपिक, ये डायग्राम जो है मस्त लग रहा है, स्क्रीनशॉट ले लूँ क्या? अच्छा ठीक है, थोड़ा स्माइल लेता हूँ तब लेना। अरे अटक गया नहीं, अटक नहीं गया भाई, वो स्क्रीनशॉट ले रहा था उसके लिए मैं स्माइल दे रहा हूँ, ऐसा थोड़ा पोज दे रहा हूँ, अच्छा आना चाहिए हमें। पता चला भाई एक आँख ऐसा एक आँख ऐसा, नहीं नहीं मैं स्माइल देता हूँ, अच्छे से बाल बाल बना के आता हूँ, स्क्रीनशॉट लेने का रहेगा तो बताना, ठीक है। चलिए चलिए दोस्तों, ऐसे मस्ती हम करते रहेंगे ये सब बाद में, क्योंकि फिलहाल आज हमें एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक सीखना है। एंड I hope दोस्तों आप लेक्चर नंबर वन देखते आए हो और आपने पता है ना क्या चल रहा है यार, Introduction to Management वाले लेसन पे है हम अभी, ठीक है। स्टार्ट करें, पूरी जान लगा दे इसको समझने में, बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट, एग्जाम में आएगा, पक्का आएगा, टू हंड्रेड परसेंट आएगा। ये आज का लेक्चर में से एक क्वेश्चन टू हंड्रेड या थ्री हंड्रेड परसेंट आएगा, ठीक है। और उसके साथ ही साथ उतना ही इंपॉर्टेंट, साथ दोगे कि नहीं। इसका लेक्चर नंबर वन में से एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ, यहां से भी एक क्वेश्चन टू हंड्रेड परसेंट sure हूँ, तो साथ देना। ये दो लेक्चर्स बहुत इंपॉर्टेंट है। और आपको पता है जब मैं इलेवेंथ में था ना यार, हमारे साथ बहुत गलत हुआ, हम लोग को ना यार दोस्तों लेक्चर नंबर थ्री से क्वेश्चन आ गया, जो कि थोड़ा सा कंपैरेटिवली कम इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यार ये इतने बड़े बड़े टॉपिक्स है जो आपको आगे भी देखने को मिलेंगे। लेकिन हमें ना यार जब मैं इलेवेंथ में था ना, मेरे को इसमें से नहीं पूछा, हम लोग को एकदम अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन आया, तो बड़ा सा बुरा लगा था मेरे को उस टाइम। मुझे याद भी है, अभी मैं बुक्स देखता हूँ ना आपकी, तो यार काश मैं पढ़ लेता ऐसा लगता है, लेकिन चलो कोई बात नहीं, है ना, जो हो गया वो हो गया, अब है हमारे पास समय पढ़ने का। चलिए देखिए दोस्तों, आपको पता है कि एक बिजनेस होता है। हाँ सर पता है, हम तो अभी एट्थ लेसन पे आ चुके हैं, अभी हम सब बताए आप वो तो बस कैसी कैसी बड़ी बड़ी बातें करनी है, हमारे साथ करो सर, हम सिखाएंगे आपको। अरे क्या बात है, हाँ चलो सिखाओ अभी मुझे। बच्चा कह रहा सर देखिए अगर कोई बिजनेस होता है तो बिजनेस जो है ना थ्री लेवल्स में डिवाइड होता है, उसके नीचे तो और भी लेवल्स होते हैं बहुत सारे, लोअर लोअर लोअर, लेकिन सर ऐसा देखा जाता है कि एक तीन लेवल का बिजनेस होता है। क्या बात करो, आपको याद है? बिल्कुल बताओ चलो। बच्चा कह रहा है सर एक होता है top level, okay very good, एक होता है मिडिल लेवल और एक होता है लोअर लेवल। सर मुझे सिर्फ इतना ही पता है सर, सॉरी सर। अच्छा ठीक है कोई बात नहीं, आपने फिर भी बहुत अच्छा ट्राई करा, लेकिन समझते इसे अभी क्या है क्वेश्चन, लेवल ऑफ मैनेजमेंट। देखिए दोस्तों मैनेजमेंट इसमें आप ये समझ सकते हो कि किसके पास कितने पावर्स है। अब ये जो पावर्स है दोस्तों, आपके पास जितना अच्छा पोजीशन, क्या आपके पास उतनी अच्छी पावर्स होगी? बिल्कुल होगी ना सर। मतलब सर ये डायग्राम देख के तो मैं ये समझ सकता हूँ, अगर आप टॉप लेवल पे हो तो इसका मतलब सर आप शायद बॉस होंगे, अगर आप मिडिल लेवल पे हो तो सर आप ना, आपके ऊपर कोई तो है, आपको उसकी बात माननी है, लेकिन आपके नीचे भी कोई है, है ना, लोअर लेवल, आपको उसको समझाना है अच्छे से। अच्छा अच्छा, और लोअर लेवल ये तो सर बेचारे दब दबे हुए इंसान है, इनको जो ऊपर वाला बोले और जो उसके भी ऊपर वाला बोले, ये लोअर लेवल वाले मैनेजमेंट को पूरे अच्छे से सोच के समय और काम करना है वैसा। लेकिन सर क्या लोअर लेवल के नीचे भी कोई होता है? बिल्कुल होते हैं, लेकिन एक ऐसे जनरल में अगर हम बात करें तो ये तीन लेवल ऑफ मैनेजमेंट होते हैं। मैनेजमेंट का मतलब पता है ना यार, कितना आसान था यार, हमने लास्ट लेक्चर में सीखा था, एग्जाम में क्वेश्चन आने वाला उससे पूरे एकदम कंठस्थ कर लो, कंठस्थ नहीं पूरा याद कर लो उसे। चलिए यहाँ पे समझते हैं दोस्तों, अब ये तीन लेवल ऑफ मैनेजमेंट जो है, जिसमें आज हम समझने वाले पहले टॉप लेवल के बारे में। टॉप लेवल में सर टॉप टॉप, हाँ भाई एकदम टॉप आदमी है वो, क्या आदमी है यार। हम टॉप कब किसको बोलते हैं? आ, सर या तो वो काइंड ऑफ बॉस होगा, जैसे अभी अपने चैनल का टॉप इसमें कौन आता है, राहुल सर, है ना, वो हमारे बॉस। तो कैसा है यहाँ पे देखिए टॉप लेवल में दोस्तों जब आप बिजनेस करते हो तो टॉप लेवल में पता है कौन आता है? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हो गए, प्रेसिडेंट हो गए, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हो गया, कंपनी सेक्रेटरी हो गया, केएमपी यानी कि की मैनेजरियल पर्सनल। अगर कोई बच्चा अपना एसपी का स्टूडेंट नहीं है तो ऐसा समझिए केएमपी वो लोग होते हैं जो बिजनेस के डिसीजंस लेते हैं, पूरा मैनेजमेंट इनके हाथों में होता है। अब बच्चे कह रहे सर ये सीएस यहाँ पे कैसे? देखो मैंने आपको बताया था सीएस जो है ये खुद ही है, केएमपी है यार, सीएस को पूरे लॉस को फॉलो करना है। तुम डिसीजन तो ले लोगे पर तुमको पता चला कि लॉ के अंदर ही नहीं है, तब तुम वो डिसीजन पे एक्ट कैसे करोगे? तो तुम्हारा हर एक काम एक एक लॉ पे डिपेंड करता है और उस लॉ को लॉ को जो है कौन संभाल रहा है? सीएस। तो इसलिए सीएस जो है दोस्तों टॉप लेवल में आता है। लेकिन क्या सर ये जो जितने भी लोग आपने लिखे हैं, क्या ये सिर्फ इतने ही लोग लोग टॉप लेवल में आते हैं क्या? नहीं, ऑब्वियसली नहीं। इसलिए देखिए यहाँ पे मैंने एक्स्ट्रा में और रखे हैं, है ना। लेकिन चलिए फिलहाल अपन क्या करते हैं, ये लेवल को समझते हैं एक बार, फिर हम इसके ऊपर थोड़ी सी और डिटेल डिस्कशन करेंगे। टॉप लेवल एकदम क्लियर, कोई भी डाउट आ रहा है अब तक? नहीं ना, अब समझेंगे, अब तो स्टार्ट हुआ है यार, कोई टेंशन नहीं। देखिए मिडल लेवल, ठीक है, हमने क्या समझा अभी टॉप, अब किसकी बारी? मिडल। अब मिडल को ऐसे देखो, अच्छा मिडल चाइल्ड है बेचारा, अब इसको ऊपर वाले की बात तो सुनता होगा, है ना, सुनना ही पड़ता होगा। अब ये जो मिडल के ऊपर कौन है? टॉप। हाँ सर उसको ऊपर वाले की बात तो बिल्कुल सुननी होगी। अब ये जो मिडल लेवल है ना दोस्तों, यहाँ पे ज्यादातर मैनेजर्स आते हैं।
अब मैनेजर्स भी दोस्तों बहुत तरह तरह के होते हैं, कोई होता है फाइनेंस मैनेजर, कोई होता है प्रोडक्शन मैनेजर, है ना, बहुत सारे मैनेजर्स होते हैं। इनफैक्ट ये सब, ये जितने भी मैनेजर्स मैनेजर्स हैं ना, इन सभी के पीछे भी एक मैनेजर होता है, है ना। वो देखता है सब लोग सारे मैनेजर्स अच्छे से काम कर रहे हैं कि नहीं, सारे मैनेजर हाँ हाँ अच्छे से कर, अच्छे से कर, ये कौन है, ये मैनेजर है। लेकिन दोस्तों कभी आपने ऐसा सोचा क्या, ये मैनेजर को ये मैनेजिंग करने का हक किसने दिया, किसने दिया हक? ये अपने आप से आके मैनेजर बन जाते हैं क्या? नहीं, मैनेजर जो है किसका पार्ट है, वो मिडल लेवल का। अब आपको ये टेबल देख के, ये डायग्राम देख के इतना तो समझ रहा होगा, मिडल लेवल किसके इशारे पे काम करता है, टॉप लेवल के इशारे पे, है ना। टॉप है यार, वो बॉस है, वो लोग जैसा बोलेंगे करना पड़ेगा, उनकी बात हम मान ही नहीं सकते, ऐसा हो ही नहीं सकता यार, पकड़ के बाहर निकाल देंगे हमको कंपनी से, हमको उनकी बात माननी पड़ेगी। अब टॉप लेवल में जितने भी आदमी लोग हैं, जितने भी लोग हैं ना, ये लोग क्या करते हैं, पूरा फोरकास्ट करते हैं, अच्छे से देखते हैं अपना एम क्या है, गोल क्या है, ऑब्जेक्टिव्स क्या है, हमारे पास रिसोर्सेज क्या है, क्या हम ये बिजनेस कर सकते हैं कि नहीं, ये लोग सब डिसाइड कर लेते हैं, है ना। अब डिसाइड कर लिया, बस अब कुछ लोग भी तो चाहिए ना इस जो आपने डिसाइड करा है उस काम को इंप्लीमेंट करने के लिए, राइट गाइस। तो ये लोग क्या करते हैं, टॉप लेवल वाले मिडल लेवल वाले एम्प्लॉयज को जाकर बोलते हैं, मिडल वाले लोगों को जाकर बोलते हैं सुनो सुनो सुनो, हम जो बॉस लोग हैं ना, ये लोग ने ये सब डिसाइड कर लिया है, अब आपकी ड्यूटी है मेक श्योर करना है कि ये सारा काम अच्छे से हो, ठीक है ना। समझ में आया? कोई समझेंगे अब तो इससे अपन इंट्रोडक्शन ले रहे हैं यार, क्यों टेंशन लेते हो। अब देखिए दोस्तों, टॉप समझा, मिडल, अब है बारी लोअर की। लोअर में कौन कौन आता है दोस्तों, सुपरवाइजर्स। मतलब कि देखिए टॉप समझे, मिडल, अब ये जो मिडल वाले हैं ना, टॉप लेवल वाले ने मिडल वाले को काम दे दिया, है ना। अब मिडल वाला क्या करेगा, ऐसे ही बैठा रहेगा? नहीं, उसको ऊपर वाले को जवाब भी तो देना है। ऊपर कौन, मिडल लेवल के ऊपर कौन है, टॉप। टॉप लेवल वाले क्या करेंगे, हर बार मिडल वाले को पूछेंगे, अरे मैनेजर क्या हो गया, काम दिया था ना, कंप्लीट हुआ कि नहीं, है ना। आपने ऐसा देखा होगा काफी बार मूवीज वगैरह में। तो ये जो पूछने वाले जिसके पास राइट होता है दोस्तों, आपके दिमाग में ये आना चाहिए ये जो आदमी है ना, ये पक्का टॉप लेवल वाला आदमी है, क्योंकि ये मैनेजर को इस तरह से बात कर रहा है, मैनेजर पे अपनी डिसीजंस ले पा रहा है। इसका मतलब मैनेजर भी कोई छोटा आदमी नहीं है यार, मैनेजर तो है, वो आता है मिडल लेवल में। सर वो मैनेजर को डिसीजंस दे रहा है, मैनेजर को ऑर्डर्स दे रहा है, मतलब सर मैनेजर के ऊपर भी कोई है क्या, और जो उसके ऊपर होता है वो आता है टॉप लेवल में। कितना आसान है यार ये। चलिए उसके बाद दोस्तों ये जो लोअर लेवल में है ना, ये वो लोग होते हैं जो जैसा मिडिल लेवल वाला आदमी बोलेगा वैसा काम करेगा, और मिडल मिडल के साथ साथ जैसा टॉप लेवल वाला बोलेगा ना, टॉप लेवल वाला बेचारे को बहुत कम दिखता है। अरे आप मुझे एक बात बताओ दोस्तों, ये टॉप लेवल वाला आदमी लोअर लेवल वाले के पास क्यों मिलने आएगा, क्यों मिलने आएगा आप ही बताओ। क्योंकि देखो यार दोस्तों, टॉप के बीच में एक चेन है। टॉप आपको क्या लगता है, अब लोअर लेवल कितने सारे आदमी होते हैं, कितने सारे होते हैं लोअर लेवल में? देखिए सुपरवाइजर्स, सारे एम्प्लॉइज, है ना, सारे कंपनी के ऑफिसर्स जो ऐसे लैपटॉप के पीछे बैठ के काम करते हैं, सारे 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 जो भी आप कंसिडर करना चाहते हो, ये सारे लोग आ जाते हैं लोअर में। अब मुझे एक बात बताओ, आपकी कंपनी का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स या फिर आपके कंपनी का सीईओ कि वो कितने एम्प्लॉयज को जानता होगा? यार काफी सारी कंपनीज में दोस्तों लाखों में एम्प्लॉयज है, वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स किसी को भी नहीं जानता होगा, हार्डली एक दो को जानता होगा। लेकिन ये हो सकता है ना वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स किसी मिडिल लेवल लेवल के मैनेजर को जानता हो, हाँ सर ये तो पॉसिबल है। वो एक लाख एम्प्लॉयज को तो याद नहीं कर सकता जो लोअर लेवल में है, लेकिन सर वो ना मिडिल लेवल के एक मैनेजर है, उसको याद जरूर कर सकते हैं। तो अब टॉप लेवल और लोअर लेवल के बीच में एक लिंक है और वो लिंक को पूरा कौन करता है? मिडिल लेवल, है ना। अब ये क्या है दोस्तों, मैं तुम्हारा बेस क्रिएट करने की कोशिश कर रहा हूं। अब ये सब जो हमने बातें करी है ना, ये सब अब इनने डाल दी थियरी में, ठीक है। अब क्वेश्चन डायरेक्ट एग्जाम में बन सकता है, टॉप लेवल क्या होता है बताओ, मिडिल लेवल क्या होता है बताओ, लोअर लेवल क्या होता है बताओ, लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट क्या होता है बताओ फॉर एट मार्क्स। तो ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है, ये आपको पूरा एकदम याद करना है, ठीक है। क्योंकि आप एग्जाम में बैठोगे, सोचोगे, कंफ्यूज हो जाओगे, ये छह में से भी आपने याद कर रहे और अच्छे से याद नहीं करा, आपने तीन लाइन लिख के आई तो आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे ना। थोड़ा सा बहुत आसान है, और ये स्टार्ट कर दे, अभी पूरा डिटेलिंग में जाना स्टार्ट कर दे। चलो चलो चलो, अरे <coughs> I am sorry guys, लेकिन देखिए हार्डली अगर आपको ये चार्ट थोड़ा सा समझ में आया, एकदम टेन परसेंट भी समझ में आया ना, अब यहाँ जो लिखा है ना ये तो आप खुद और रीड करते करते समझ जाओगे। अरे सर ये बोलना चाहते थे क्या आप, क्या अभी हम सिखाते हैं आपको, आप ऐसी बात करोगे। चले देखते हैं अभी लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट को हम स्टार्ट करते हैं। कोई बात नहीं, अगर किसी बच्चे को चार्ट में दिक्कत आ रही कोई कोई प्रॉब्लम नहीं, अरे आसान है, ये समझते हैं, वापस चार्ट पे ले जाऊंगा तब आपको और समझ में आ जाएगा। क्यों टेंशन लेते हो, हम है ना आपके साथ, आपको क्या काम है, बस सिर्फ दोस्तों शेयर करना है, ठीक है। सब्सक्राइब कर देना है हमारे प्यारे से चैनल को। और दोस्तों ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, मुझे भी जाके प्यार दीजिए, है ना। बाकी हमारे सारे टीचर्स को जाके प्यार दीजिए। और मे भी जब आप ये लेक्चर देख रहे होंगे, क्या पता यार जिस हिसाब से दोस्तों आप लोग प्यार देते हो, मुझे लगता है ये जब आप लेक्चर देखोगे मेरे ख्याल से तो वन मिलियन हो गया रहेगा। आप जिस हिसाब से प्यार देते हो ना दोस्तों, क्या कहना। चलिए लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट, अब इसको हम थोड़ा और डिटेल में जाएंगे। चार्ट नहीं समझ आ रही, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं, आपको मैं पूरा घुमा कर पूरा एक बार वापस पढ़ाऊंगा और फिर मैं आपको वापस चार्ट पे लेके आऊंगा, तब आप बोलोगे हाँ सर अब थोड़ा सा याद हो रहा है और कलेक्ट कर पा रहे हैं हम सब कुछ। चलिए टॉप लेवल देखिए, अल्टीमेट अथॉरिटी इन ऑर्गेनाइजेशन। मुझे दोस्तों आप बताइए, ये एक ट्रायंगल है, ये जो टॉप लेवल वाले हैं इनके पास ही सारे मैक्सिमम डिसीजंस होते हैं यार, ये एक तरह के कंपनी के हेड हैं, आपको हेड की बात तो माननी पड़ेगी ना। अब जैसे राहुल सर मुझे कह रहे हैं, देख गौरव, हाँ हाँ बोलिए सर, बोलिए बोलिए, आज से, हाँ हाँ बोलिए बोलिए, आपको और एक्स्ट्रा एफर्ट्स लेकर लेक्चर्स बनाने हैं, लो ओके राहुल सर बना देंगे। मैं राहुल सर को मना नहीं कर सकता ना, क्यों? क्योंकि वो मेरे टॉप लेवल में है। अब यही इस चीज में ऐसा वर्क करता है कि टॉप लेवल वाले जो बोल दे भाई इन्हें तो करना ही होगा, और अगर ये नहीं कर पाए तो ऐसा भी हो सकता है कि आपको बिजनेस से बाहर कर दे ये लोग, बोलेंगे जाओ रिजाइन दे दो भाई, आपसे काम नहीं होता रिजाइन दे दो, लेकिन हमें काम चाहिए। तो ये जो बॉस वाली हरकतें हैं ये टॉप लेवल वाले में हमें देखने को मिलती है। चलिए अल्टीमेट अथॉरिटी इनके पास, frames, vision, mission, policies and policies and objectives. Policies अगर किसी बच्चे को अभी भी डाउट है, इसका मतलब ये दोस्तों रूल्स एंड रेगुलेशंस, ठीक है। देखिए दोस्तों अगर कोई बिजनेस है उसका कुछ विजन होता है, है ना, उसका कुछ मिशन होता है, उसका पॉलिसी होती है, उसकी ऑब्जेक्टिव होती है। मकसद क्या है हमारा, हम इस दुनिया में क्यों आए हैं, अब आ गए हैं तो हमें क्या बनना है, ये हमारा विजन है, हम वहां कैसे जा पाएंगे, मतलब कितने स्टेप से। अगर कोई बच्चा सीए बनना चाहता है, कोई सीए बनना चाहता है, सीएस बनना चाहता है, एमबीए, जो जो करना करो यार, सब में स्कोप है, बस मेहनत करो। लेकिन अब आपको एक प्रॉपर प्लानिंग चाहिए होगी, तो ये सब क्या एक मैनेजमेंट का पार्ट है। लेकिन ये सब जो चीजें ना दोस्तों, कौन डिसाइड कर रहा है, किसके पास एक पावर है इतनी बड़ी, तो पावर दी गई है दोस्तों, दी, दी जाती है टॉप लेवल वाले लोगों के पास में। इतना याद रखना, ये जो आप देख रहे हो ना top level, middle level, lower level, ऐसा मत समझना कि कोई टॉप लेवल का आदमी होगा तो सर क्या उसके पास उतनी नॉलेज होगी क्या। अरे मेरे दोस्त, वो टॉप लेवल में इसलिए बैठा है ना क्योंकि उसके पास उतनी क्वालिफिकेशन है, उतना एक्सपीरियंस है, उतना नॉलेज है, तभी तो वो टॉप लेवल में बिठाएगा। कोई कंपनी या कोई भी बिजनेस, कोई भी बिजनेस किसी भी किसी भी इंसान को मैनेज कर दे तब देंगे ना जब उसे लगता है कि हाँ ये ये जो अगर मैं इस पर्सन को मैनेजर बना दूंगा तो ये अपने बिजनेस को बहुत अच्छी राह पे ले जाएगा। लेकिन वो ऐसे किसी भी राह चलते इंसान को तो नहीं उठाएगा ना कि आ तुझे सड़क से उठा के मैनेजर बनाता हूँ। <laughs> अरे नहीं ना, वो पहले उसके स्किल्स देखेगा, हाँ ये कर सकता है, मुझे लगता है ये इंसान जो है ये बहुत अच्छा आदमी है और शायद मेरे बिजनेस को भी चला दे। तो वो लोग क्या करते हैं ना, ये जो लेवल्स ना दोस्तों, जिस हिसाब से आपका एक्सपीरियंस है, जिस हिसाब से आपका नॉलेज है, जिस हिसाब से आपकी सैलरी है, उस हिसाब से आपको आपके लेवल में डाला जाता है। जितना आप ऊपर लेवल में उतनी आपकी अच्छी पोजीशन, उतना आपकी रिस्पेक्ट और शायद उतना ज्यादा ही आपकी सैलरी शायद, है ना। चले चलते हैं फंक्शंस ऑफ टॉप लेवल। आइए फंक्शन समझते हैं ना भाई अब इसकी। टू डिसाइड ऑब्जेक्टिव, ये लो यार हम अभी तो समझे टॉप लेवल वाले ऑब्जेक्टिव डिसाइड करते हैं, है ना। ये तो पूरे ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी या बिजनेस के बॉस होते हैं। To frame plans and policies, ये जैसे जैसे बोलेंगे वैसे ही नीचे वाले लोगों को पूरी तरह से फॉलो करना है। देखो अपने मन से लिख सकते हो, बस आपको ये चार्ट समझना आसान था ना। चलिए, to see that policies are properly implemented. देखो यार इनका काम तो है सिर्फ बनाना, इनने रूल्स एंड रेगुलेशंस तो बना दिए, लेकिन कोई उसे फॉलो कर रहा है कि नहीं ये भी तो इन्हें देखना होगा। जैसे देखो टॉप लेवल वालों ने एक रूल बनाया कि कल से ना ऑफिस में सब आठ बजे से पहले मुझे चाहिए। पता चला भाई मेरे जैसा कोई आदमी होगा वहां पे बारह बजे आ रहा है, आराम से आराम से बारह बजे आ रहा है, नहीं चलेगा ना ऐसा, क्योंकि अब नई रूल्स एंड रेगुलेशंस आ गई है, टॉप लेवल ने बोल दिया है आठ बजे आना है तो मतलब आना है, है ना। तो लोग देखते हैं कि सब लोग अच्छे से काम कर रहे हैं कि नहीं, और जो नहीं काम किया चलो रिजाइन दे दो कंपनी से, निकाल लेंगे कंपनी से उनको। To create various department and position. देखिए दोस्तों अगर टॉप लेवल वालों को लगता है कि मिडिल लेवल में ना ये जो मैनेजर है, ये फाइनेंस मैनेजर, ये काम अच्छा नहीं कर रहा, इसको हटा दे, हटा देते इसको, ये बहुत कामचोर इंसान है, इसको मेहनत की अगर बात की जाए तो ये पहले भाग जाता है, और मुझे तो लगता है दोस्तों ये काफी फ्रॉड वगैरह भी करता है, फाइनेंस का मैनेजर है ये, इसके पास तो फाइनेंस यानी कि जो पैसे, पैसे का जो रास्ता है फाइनेंस मैनेजर के पास सबसे ज्यादा होता है, इसके पास सारी डिटेल्स होती है कि कहाँ कितना पैसा लगाया है, तो क्या पता भाई ये फ्रॉड कर दे। एक काम करते ना यार, इसको अपन कुछ दूसरी पोजीशन में डाल देते हैं, उसको हटा देते हैं। ये देखिए, to to appoint manager at a middle level, मतलब हमें पता चला ना टॉप लेवल वाले को ये मैनेजर सही नहीं है भाई, तू हट जा दोस्त, जाना पड़ेगा आपको, और उसके जगह पे आपने किसी और को अपॉइंट कर लिया। या फिर to create a various department and position, आपको लगता है कि आपको ना दोस्तों कैसा है ना कि मिडल लेवल में आपको लगता है आपने तो एक मैनेजर अपॉइंट करा है, लेकिन आपको लगता है कि यार मुझे लगता है ना इसका वर्कलोड बहुत ज़्यादा है, एक काम करता हूँ इसको असिस्टेंट मैनेजर भी दे देता हूँ। अब ये अपॉइंटमेंट की पावर किसके पास होगी? सिर्फ और सिर्फ टॉप लेवल के पास। देखो यार टॉप लेवल वाले हैं, आप इनके डिसीजंस को नहीं भूल सकते, आप इनके डिसीजंस को क्वेश्चन ही नहीं कर सकते। आपका काम है जैसे टॉप लेवल वाले बोलते हैं वैसा काम करो। अरे ये वही वाला कैसे यार, ये आपके पापा मम्मी है टॉप में, मिडिल लेवल में आपकी भाई है या आपका बहन है, और ये लोअर लेवल में बेचारे आप हो। अब जो पापा मम्मी ने बोल दिया वो बड़े भाई को करना पड़ता है या बड़ी बहन को करना पड़ता है, और जो बड़े भाई या बड़े बहन ने बोल दिया वो तो आपको करना ही पड़ता है भाई। और अगर आपने नहीं करा, और अगर आपने नहीं करा तो आपकी बड़ी दीदी या आपकी बड़ी बहन ऐसे जाती है, मम्मी मम्मी आपको पता है वो छोटे छोटे भाई ने क्या करा या छोटी बहन ने क्या करा। फिर क्या होता है दोस्तों, टॉप लेवल वाले आते हैं, हाँ भाई ला बेल्ट लाओ भाई बेल्ट लाओ, है ना। तो क्या हो रहा है यार, ये जो चीज़ है ना ये रियल लाइफ में भी एक्टिव है, तो कोई प्रेशर नहीं है, आराम से समझो। अरे बहुत आसान है यार, ये क्या है ये, है ना, बहुत आसान है। आपसे आप लोगों ने दोस्तों इससे भी हार्ड कंसेप्ट को ऑलरेडी स्टार्टिंग में ही सीख चुके हैं यार, तो मुझे नहीं लगता कि आपको इसमें डाउट आएगा। और बाकी ये टॉप लेवल वाला एग्जाम्पल जो भी हमने किया ना पापा मम्मी के थ्रू, ये आपकी भाई या बहन, ये लोअर में आप, ये अपना हाल समझ लो, आपका घर पे कैसा हाल होता है। अगर आपको आपके पापा मम्मी ने कुछ बोल दिया वो आपको करना ही पड़ेगा, लेकिन आपके पापा मम्मी के बाद क्या आपके पास डायरेक्ट नहीं आते ना, कभी कभार आप देखते हो आपका बड़ा भाई मार खा रहा है तब आप समझ जाते हो अरे भाई अब मेरी धुलाई होने वाली है, पढ़ने लग जाता हूँ। तो ये भी कुछ ऐसा ही वर्क करता है, जब आपको पता चलता है मिडल लेवल वालों को कि भाई लोअर वालों को पता है क्या कर रहे हैं, जॉब से ही निकाल रहे, लगता है भाई जो टॉप लेवल वाला बॉस है ना गुस्से में आ गया, चलो थोड़ा काम सीरियसली कर लेता हूँ। तो ऐसा भी कंपनी में काम होता है। तो सब कनेक्टेड है यार, ये दुनिया एकदम कनेक्ट हो रखी है। तो कॉमर्स है ही ऐसा ना, देखो अब तो तुम्हें रियल लाइफ से कनेक्ट करके दिखा दिया है ना। आगे और देखते हैं, टू इवेल्युएट दी परफॉर्मेंस। देखिए दोस्तों जो भी टॉप लेवल पे बैठा है उसका मेन काम होगा कि देखना यार सबको काम तो मैंने दे दिया है, क्या वो लोग सही से काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हो ना, हाँ फिर ठीक है। तो ये कौन चेक करेगा, टॉप लेवल वाला चेक करेगा। देखो आसान सा है। देखिए अब यहाँ से हम देखो एकदम हमारी जो रफ्तार है एक्सप्रेस एकदम फुल स्पीड में जाएंगे बुलेट ट्रेन की तरह। अब ये तो मुझे आप बताओगे कैसा है दोस्तों, अगर आपने टॉप को समझ गया ना फिर आप मिडल और लोअर तो लोअर तो आप ऐसे ही समझ जाते हो। चलिए देखते हैं, middle works under top level, इसके ऊपर कौन है, टॉप।
Concern with implementation of plans and policies. इसका मतलब ये ये बहुत टेंशन में रहता है यार बेचारा, कभी भी इसको पूछो ना बहुत टेंशन है। अरे किस बात का टेंशन है यार, तुझे क्या बताओ यार, ये टॉप लेवल वालों का ना क्या बोलने का, कभी इनका मन करता है सुबह आठ बजे आओ, कभी इनका मन करता है नौ बजे आओ, लेकिन क्या करे, आना पड़ेगा ना, बॉस है हमारे, टॉप लेवल पे है, क्या कर सकते। तो क्या ये कंसर्न, इसको जैसे जैसा टॉप लेवल वाला बोलते जाएगा वैसे वैसे इसको करना पड़ेगा बेचारे को, है ना। ठीक है, चलते हैं। Functions link between top and lower middle level. अगर लोअर वाले को अपनी बात टॉप लेवल तक पहुंचानी है तो कैसे पहुंचाएगा? अरे एक लाख लोग, उससे भी ज्यादा मिनिमम तो लोअर लेवल में होते हैं। अब यार आप मुझे एक बात बताओ, एक लाख लोग क्या अगर सबको अपनी बात पहुंचानी है, अगर ये सारे के सारे एक साथ भागे और टॉप लेवल के पास सर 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 सुनो ना सर, सर सुनो ना सर, क्या आपको लगता है टॉप लेवल वाला इनकी प्रॉब्लम्स को हैंडल कर पाएगा? बिल्कुल नहीं कर पाएगा, है ना। तो ये लोग क्या करते हैं लोअर लेवल वाले, ये लोग क्या करते हैं दोस्तों, पेन चेंज करता हूं मैं एक सेकेंड। अब ये जो लोअर लेवल वाले हैं ये क्या करते हैं ना, अपनी प्रॉब्लम मिडल लेवल वाले को बुला बताते हैं। मिडल मैनेजर सुनो ना, आप एक काम करोगे मेरा प्लीज, अपने जो टॉप लेवल वाले में लोग हैं ना उनको प्लीज ये काम करने बोल दो ना। अब मिडल लेवल वाले पता है क्या करते हैं, जाके टॉप वालों को बताते हैं, बस। इसलिए इसको कहते हैं लिंक। ये क्या है, एक लिंक है। To understand plans policies frame by top. इनको समझना है कि यार ऊपर वाले ऐसा काम कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं, तो उसके अकॉर्डिंग इनको डिसीजंस लेना है। तीसरे पे क्या है, to prepare the plan of action. इसका मतलब ये दोस्तों, अगर आपको टॉप लेवल वाला कुछ काम करने बोल रहा है तो आपको सिर्फ सुन के नहीं लेना है, आपको उस पर एक्शन भी लेना है। कितना आसान है देखो। To assign duties and responsibilities to lower level. अगर आपको लगता है कि आपसे अकेले से काम नहीं होएगा और अगर आपको लगता है कि इसमें तो लोअर लेवल वालों को भी जरूरत पड़ेगी, है ना, देखो टॉप लेवल ने आपको बोला, अब देखो अगर हम इसको एग्जाम्पल से समझे, आपकी मम्मी ने बोला कि जा आपके बड़े भाई को बुलाया, अरे भैया सुनो, हाँ हाँ आओ आओ, आपके बड़े भाई को बुला रहा हूँ मैं, बुलाओ बुलाओ, या आपकी बड़ी दीदी को बुला रहा हूँ, प्लीज आइए। हाँ समझिए मैं आपकी मम्मी जैसा हूँ, यहाँ मतलब एग्जाम्पल है, हाँ आपकी मम्मी या पापा आपको बोलती है जा छोटे भाई को बुला ले, छोटी बहन को बुला ले, बोल खाना खाने बुला ले, चल चल चल, मोबाइल में लगी पड़ी है, पता नहीं किस गोचू के लेक्चर देख रही है, बुला उसको, बुला, खाना खा ले पहले, बाद में लेक्चर देखना, कोई बात नहीं। अब यहाँ पे क्या हुआ दोस्तों, यहाँ पे भाई टॉप लेवल वाले कौन, <laughs> मम्मी पापा, इन्होंने ऑर्डर दिया मिडल वाले लोगों को। मिडल में कौन आता है, बड़ी दीदी, बड़ा भाई। फिर उन्होंने लोअर लेवल वाले को बोला, ओ लोअर वाले, ओ लेवल, क्या बोल रहा हूँ मैं, ओ लोअर लेवल वाले आ जा भाई, मम्मी ने बुलाया है खाना खाने को, आ जा, जा। और अगर तू अभी टाइम पे नहीं आता, गेम खेलता है, मोबाइल चलाता है, है ना, तो टॉप लेवल वाले तेरे को कंपनी से बाहर कर देंगे। मतलब यहाँ पे आप ज्वाइन करने की कोशिश करो इस चीज़ को, ठीक है। To assign duties and responsibilities. आपकी जो बड़ी बहन है आपको बोलती है ना जाके पढ़ाई करने, तो मम्मी को बोल दूंगी, तो ये वही लोग हैं मिडिल लेवल वाले।
मैनेजर्स आएंगे, अरे तू काम सही से करता नहीं क्या, अगर तू काम ऐसे ही करेगा तो मैं बॉस को बोल के तेरे को जॉब से निकाल दूंगा, ये वो लोग हैं, ठीक है। चले, टू ट्रेन स्टाफ, अगर इनको लगता है कि यार किसी बच्चे को ट्रेनिंग की जरूरत है तो उसको दे देते हैं, लोअर लेवल वाले को खासकर। टू अपॉइंट लोअर स्टाफ, अगर इनको लगता है कि यार लोअर लेवल वाले तो इतने सारे लोग हैं, मैं हर किसी को अपनी बात कैसे पहुंचाऊंगा, एक काम करता हूँ लोअर में ही किसी एक को अपॉइंट कर लेता हूँ, उसे कहते हैं सुपरवाइजर। अब वो जो सुपरवाइजर है वो अपने सारे जाके लोअर लेवल वाले को बताएगा। कितना आसान। To give report on top level, देखिए दोस्तों कितना आसान है ये वाला पॉइंट, ये देखो इसमें तो आपको दिक्कत होनी नहीं चाहिए, लेकिन मैं फिर भी थोड़ा सा स्टेप्स लेके आपको समझाने की वापस कोशिश करूंगा। जैसे कि देखिए दोस्तों, अगर कोई मिडिल लेवल वाला इंसान है, है ना, अब इसको टॉप लेवल वाले ने कुछ बोलोगा काम करने को, है ना, अब टॉप लेवल वाले को मिडिल लेवल वाले को अपडेट भी तो देना पड़ेगा। सर आपने वो काम बोला था ना करने को, हाँ हाँ सर ये लो करके आ गया मैं, है ना। तो ये क्या है, मिडिल लेवल वाले को टॉप लेवल वाले को रिपोर्ट देना पड़ेगा कि सर आपने जैसा बोला था वैसा काम कंपनी में या बिजनेस में या ऑर्गेनाइजेशन में हो रहा है। तो कुछ इस तरह से हमने मिडिल लेवल वाले की भी कहानी समझी। आइए आइए ये ये बेचारे है ना लोअर लेवल वाले की भी कहानी सुनते हैं, अरे इनकी भी अच्छी सैलरी होती है यार। चलिए ऑल्सो देखिए दोस्तों, lower level also called called as operational level of management, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं फंक्शंस ऑफ लोअर लेवल, ये तो बहुत आसान है यार। Work as per instructions from middle level, आपको भी पता है। देखिए लोअर लेवल वाले के पास कोई कम्युनिकेशन का मौका नहीं मिलता टॉप लेवल के पास, क्योंकि यार लोअर लेवल में तो कितने सारे लोग आते हैं, अगर ये सारे एक लाख से, और मिनिमम बता रहा हूँ मैं, बहुत सारे लोग होते हैं लोअर लेवल में, अगर ये सारे के सारे जाके टॉप लेवल के आगे जाके खड़े हो जाए, अरे टॉप लेवल आप ही हो, आप ही हो, हाँ सुनो सुनो, आपको पहले ना हमारी दिक्कत को हल करना पड़ेगा। अरे मेरे भाई टॉप लेवल वाला आपकी मुसीबत को संभालेगा या कंपनी को संभालेगा? सोचो कितना बड़ा टास्क, कौन सा बड़ा टास्क है सर, ऑब्वियसली कंपनी संभालना ना। तो ये लोग क्या करते हैं ना, जाते हैं मिडिल लेवल के पास और मिडिल लेवल वाला जाता है टॉप के पास। अरे चेन है यार। देखिए असाइन वर्क टू सबॉर्डिनेट्स, अब देखिए लोअर में भी ना दोस्तों बहुत सारे लेवल्स होते हैं, लोअर, एक्सट्रीम लोअर, उससे भी ज्यादा लोअर, है ना, आपके बुक में दिया नहीं लेकिन ऐसे रियलिटी में होता है, लाइक प्रैक्टिकल वर्ल्ड में ऐसा चलता है ना, लोअर से भी लोअर लोअर, जो हमें थियरी में नहीं होता। तो ये लोग के भी नीचे कुछ लोग काम करते हैं, तो ये लोग उसको भी जाके हुकूमत करते हैं। अभी इनके भी नीचे भी तो कोई होता होगा ना, बस ये तो बेचारे क्या है, मिडिल लेवल से गाली खाते हैं, फिर मिडिल लेवल वाले टॉप से गाली खाते हैं, वही काम है भाई। लोअर लेवल वाले एकदम सबसे नीचे रहते हैं बेचारे। चलिए गिव इंस्ट्रक्शंस टू सबॉर्डिनेट्स, अब इनको देखिए दोस्तों, इनको भी अपना एक्सपीरियंस शेयर करना है, है ना, मिडिल लेवल के साथ तो, और टॉप लेवल के साथ तो बेचारे उनके सामने तो दब जाते हैं, लेकिन इनके भी तो नीचे कोई होगा, आओ जरा उन पे होशियारी मार के आते हैं उनके साथ, आना, ये वैसे लोग हैं। चलिए solve problem and settle disputes, help subordinate, उनकी मदद करते हैं, सॉल्व प्रॉब्लम्स। अगर देखिए दोस्तों कोई लोअर में भी अगर देखते हैं, ये ये सब क्या है दोस्तों, लोअर लेवल वालों की एक टीम है अपनी आपकी, बहुत सारे लोग हैं ये, तो ये लोग कोशिश करते हैं अरे क्यों ही मिडिल लेवल के पास जाना, क्यों ही टॉप लेवल के पास जाना, हम इतने सारे सेना है, हम एक दूसरे की मदद करेंगे और साथ में आगे बढ़ेंगे। हेल्प सबॉर्डिनेट यानी कि अपने आसपास के जो आपके साथ काम करते हैं उनकी हेल्प करना।
Solve problem and settle dispute. Solve problems यानी कि अगर कुछ प्रॉब्लम आ गई तो उसको सॉल्व करो मिलके, और डिस्प्यूट यानी कि अगर किसी lower level versus lower level के बीच में झगड़ा हो गया उसका डिस्प्यूट कहते हैं, एक लीगल वर्ड में इसके डिस्प्यूट कहते हैं, ठीक है। तो क्यों मिडिल लेवल के पास जाना, क्यों टॉप के पास जाना, अरे आपस में ही मिलके सॉल्व करते हैं ना, क्यों वो लोग को डिस्टर्ब करना। चलिए, look after repairs and maintenance, क्योंकि आपको भी पता है लोअर लेवल वालों के पास कंपनी में क्या चल रहा है इनको सब कुछ पता रहता है। अरे क्योंकि यही तो पूरे कंपनी का काम करते हैं। इन लोअर लेवल वालों का मेन काम क्या होता है, जो ऊपर वाला बोल रहा है वैसा काम कर दो, है ना। तो इनको तो पता है कौन सी मशीन खराब है, कौन सी मशीन चल रही है, है ना। तो यही है पूरे करने वाले काम तो यार। टू कंडक्ट ड्यू डिलीजेंस, दोस्तों ड्यू डिलीजेंस यानी कि सब कुछ देखना, सब कुछ अच्छे से हो रहा है कि नहीं, उसे कहते हैं ड्यू डिलीजेंस। लेकिन अब आप ये चार्ट जो है दोस्तों मिडल लोअर वाला समझे कि नहीं मुझे आप लोग बताइएगा। एंड I hope, मुझे तो ऐसी उम्मीद है कि यार आप लोग समझ गए होंगे, क्योंकि कितना आसान है, है ना। देखिए टॉप की बात कौन मानता है, मिडल, मिडल की बात कौन मानता है, लोअर, ठीक है। अब लोअर को अगर टॉप के पास अपनी कुछ बात पहुंचानी है तो कैसे पहुंचाएंगे, अरे ऑब्वियसली मिडल को बोलेंगे, मिडल वाला जाके टॉप को बोलेगा। लेकिन बच्चा का सर एक डाउट है, बोलो बोलो बोलो, बच्चा का सर समझिए, अगर टॉप लेवल वाला चाहता है कि लोअर लेवल वाले तक उसकी बात पहुंचे, वो क्या करेगा? आपकी बात तो एकदम सही है, एकदम सही है यार, वो टॉप लेवल वाला आदमी है, उसको किसी के पास जाने की जरूरत नहीं। कभी कभार वो जाएगा सीधा लोअर के पास, या फिर कभी वो सोचेगा यार इतना टाइम नहीं है मेरे पास लोअर लेवल वाले के पास जाने का, एक काम करता हूँ मिडल के पास जाता हूँ, मिडल वाले लोअर तक पहुंचा देंगे। तो कुछ इस तरह से ये सिस्टम वर्क करता है। ये बेसिकली आपके टेक्स्ट बुक में इसलिए दे रखा है सो that आप इसके फंक्शंस को और बेटर वे में अंडरस्टैंड कर पाओ, है ना। तो बस वही उसी का इस्तेमाल करते हुए आज हमने भी इस लेक्चर में थोड़ा सा इस्तेमाल किया एंड I hope आपको समझ में आया। देखिए आसान है, कॉम्प्लीमेंट ना, कॉम्प्लीमेंट क्या कह रहा हूँ मैं, उसको कॉम्प्लिकेटेड करने की बिल्कुल कोशिश ना करिए, ठीक है। तो बस फिर इस लेक्चर को अपन यहाँ पे एंड करते हैं। ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, कमेंट सेक्शन दोस्तों आपके लिए खुला है। अगर आपको थोड़ी सी भी प्रॉब्लम आ रही है, कहीं भी डाउट है इस रिलेटेड टॉपिक से, प्लीज़ मुझे कांटेक्ट कीजिएगा, मैं आपकी पूरी कोशिश करूंगा कि आपके डाउट्स को क्लियर कर दूं। और ऑलमोस्ट अभी तो यार मैंने ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट लोगों के डाउट सॉल्व करे हैं एंड I hope मैं आपकी भी हेल्प कर पाऊँ, है ना। कमेंट सेक्शन में थोड़ा सा कम इंटरेक्शन रहता है मेरा, क्योंकि बहुत सारे वीडियोस है हमारे, बहुत सारे लेक्चर्स हैं, तो हर वीडियोस के लेक्चर्स पे मैं जाके कमेंट्स डेली बेसिस पे चेक नहीं कर सकता ना दोस्तों, इसलिए मैं कहता हूँ कि इंस्टा वगैरह पे फॉलो कर दो और वहाँ पे डाउट्स भेजो, ठीक है। तो बस फिर दोस्तों इस लेक्चर में सिर्फ इतना ही। लेक्चर नंबर थर्ड में यार ये लेसन को अपन कर देंगे पूरी तरह से फिनिश। तो मिलते हैं हमारी एक बार आखिरी, एक आखिरी क्या कहते हैं उसे, एक आखिरी मुलाकात, लेकिन ओसीएम में क्या आप मिलने को तैयार हो? हमारी आखिरी मुलाकात लेक्चर नंबर थ्री में होगी ओसीएम की, तो वहां पे क्या मुझसे मिलने आओगे कि नहीं? <laughs> बिल्कुल आना है भाई, तभी तो पोर्शन कंप्लीट होगा। चलो वीडियो को एंड करता हूँ।